इन दिनों अपनी प्रेग्नेंसी के चलती काफी चर्चा में बनी हुई हैं बॉलिवुड एक्ट्रस अनुष्का शर्मा दरसल आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों पहले 27 अगस के दिन इंडिन क्रिकेट टीम की कप्तान विराट कोहली और अनुष्का शर्मा ने अपने फैंस को ये गुड न्यूस दी थी कि जल्द ही उनके घर एक नन्ना सा मेहमान आने वाला है जी हाँ दोस्तों जानकरी के लिए आपको बता दें कि विराट और अनुष्का ने एक खुबसरत तस्वीर को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा था कि साल 2021 में जन्वरी के महीने में उनके घर एक और नया मेहमान आने वाला है वहीं जब से एक खबर सामने आई है तब से लगातार सोशल मीडिया पर फैंस विराट अनुष्का को बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन इसी बीच अनुष्का शर्मा को लेकर एक बेहत बड़ी खबर सामने आई है दरसल जानकरी के लिए आपको बता दें कि अनुष्का शर्मा जल्द ही आप सभी को फिर से बड़े परदे पर नजर आने वाली हैं बॉलिवुड में एक बार फिर से अनुष्का शर्मा एंट्री कर सकती है जी हाँ दोस्तों बॉलिवुड निर्माता ओम राउत की अगली फिल्म आदी पुरुष को लेकर लगातार कई बड़ी खबरें सामने आ रही है इस फिल्म में भगवान शीराम का किरदार निभाती हुए नजर आने वाले हैं साउथ की पॉपुलर स्टार प्रभाज तो वहीं रावन का किरदार निभाती हुए नजर आएंगे बॉलिवुड की नवाब सेफली खान लेकिन इसी बीच खबरों के मताबिक सामने आया है कि अनुश्का शर्मा एक बार फिल्स दे बॉलिवुड में धमाल मचाने के लिए आ रही है दरसल निर्माताओं के मताबिक सामने आया है कि इस फिल्म में माता सीता का किरदार निभाने के लिए अनुश्का शर्मा परफेक्ट है अनुश्का शर्मा मेकर्स की पहली पसंद बन चुकी है और जल्द ही इस मामले में फैसला भी हो सकता है जहां एक और बीते कुछ दिनों पहले ही ये बड़ी खबर सामने आई है तो वहीं अब ये खबर भी सामने आई है कि ओम राउट से मुलाकात करके अनुश्का शर्मा को पूरा प्रोजेक्ट बताते हुए फिल्म को लेकर डिश्कशन भी किया जा चुका है अनुश्का ने हाल ही में सोशल मीडिया पर जहां एक और अपने मा बनने की खुशकबरी दी है तो वहीं अब अनुश्का को लेकर ये बेहत बड़ी खबर सामने आई है और शायद अनुश्का शर्मा जल्द ही इस प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए तैयार भी हो सकती है फिल्हाल जानकर एक लिए आपको बता दें कि निर्माताओं का ये भी मानना है कि अनुश्का फिल्म को लेकर हामी भर लेंगी और फिर फिल्म की शूटिंग की तारीखों को भी फाइनल किया जाएगा जानकरी गले आपको बता दें कि अनुश्का शर्मा चार महीनी की प्रेगनेंट है और साल 2021 में जनवरी के महीने में उनकी डिलीवरी होनी है एसमें दिखा जाए तो सोशल मीडिया पर लगातार अनुश्का शर्मा को बधाई दे रहे हैं उनके करोडों पैंस हमारी इस खास रिपोर्ट में दर्श को इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहे हैं नेक्स्ट नाई निउस